राजस्थान के विधानसभा चुनाव में तकरीबन तीन से चार महीने का वक्त बाकी रह गया है और इन विधानसभा चुनाव से पहले न सिर्फ मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, पूर्व उप मुख्यमंत्री SachinPilot से लेकर बीजेपी के कई दिग्गज नेताओं ने कई बड़े-बड़े ऐलान कर दिए हैं। देश के प्रधानमंत्री राजस्थान का दौरा कर रहे हैं और बीजेपी की तरफ से साफ कर दिया गया है कि प्रधानमंत्री के चेहरे पर ये चुनाव लड़े जाएंगे। लेकिन दूसरी ही तरफ आरएलपी के प्रमुख और नागौर से सांसद hanuman beniwal ने भी बड़ा ऐलान कर दिया है कि 200 विधानसभा सीटों पर वह भी चुनाव लड़ने के लिए तैयार हैं। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं next9news. hanuman beniwal का साफ तौर पर कहना रहा है कि 200 विधानसभा सीटों पर वह भी चुनाव लड़ेंगे। राजस्थान में जो विधानसभा चुनाव होंगे उन विधानसभा चुनाव को लेकर उनका साफ तौर पर कहना रहा है। दरअसल आपको बता दें कि जहां एक तरफ गहलोत सरकार 4 साल से सत्ता में है, बेनीवाल का कहना रहा कि अशोक गहलोत सरकार के 4.5 साल के कार्यकाल में बजरी माफिया पनपा है, जिससे महंगी बजरी मिल रही है। पेपर आउट होने से युवाओं के सपने टूट रहे हैं। vasundhara raje और गहलोत दोनों ही मिले हुए हैं, एक दूसरे के भ्रष्टाचार की जांच नहीं कराते। पिछले 4.5 साल में गहलोत सरकार ने सभी विधायकों और मंत्रियों को लूट की खुली छूट दे रखी है। हमने भ्रष्टाचार और जनता के समर्थन में 11 रैलियां की हैं। केंद्र में मोदी सरकार और राजस्थान में गहलोत सरकार दोनों के खिलाफ लड़ाई छेड़ रखी है। बेनीवाल का कहना है कि पार्टी आगामी विधानसभा चुनाव में सभी 200 सीटों पर चुनाव लड़ेगी। वे खुद ही चुनाव लड़ेंगे, जिसके बारे में जल्द ही ऐलान करेंगे। और कुछ लोग ज्यादा उछल कूद कर रहे हैं, उन्हें चुनाव में सबक भी सिखाया जाएगा। 31 जुलाई से 31 अगस्त तक पार्टी की तरफ से सदस्यता अभियान चलाया जाएगा और 20 से 25 लाख युवाओं को जोड़कर सदस्य बनाया जाएगा। बजरी मामले को लेकर भी उन्होंने बात रखी कि इसकी जांच ईडी से करवाएंगे और ऐसे में देखा जाए तो hanuman beniwal ने डंके की चोट पर अपनी बात रख दी है। अब देखना होगा कि आखिरकार hanuman beniwal जो यहाँ पर 200 विधानसभा सीटों पर लड़ने का दावा कर रहे हैं, आखिरकार इस मामले में यहाँ पर इन विधानसभा चुनाव में वह किस तरह से जीत हासिल करेंगे, कितनी सीटों पर जीत हासिल करेंगे, ये वक्त के साथ साथ ही पता चलेगा। इस खास रिपोर्ट में इतना ही। तब तक के लिए आप देखते रहिए next9news.